Hi everyone welcome back to my channel. तो जैसा कि आप लोगों ने कहा था कि मेंस का मॉक किस तरीके से अटेम्प्ट करना है उसकी स्ट्रैटेजी बताओ, तो आज की वीडियो में मैं यही बताने वाली हूँ आप लोगों को। तो जैसे कि आप हम लोगों को पता है जो क्लर्क मेंस है वो लास्ट वीक में होने वाला है सितंबर के, और अक्टूबर के फर्स्ट वीक में हो जाएगा पीओ मेंस का हमारा एग्ज़ाम आरआरबी का। तो अभी थोड़े बहुत दिन ही हैं, तो इन दिनों में हम क्या कर सकते हैं, हम अच्छे से पढ़ सकते हैं मेंस के लिए। सिर्फ पढ़ना ही है हमें और पढ़ना ही सबसे बड़ा काम होता है। तो एनीवेज सीधे मॉक की तरफ मूव ऑन करते हैं। तो देखिए मेंस के जो मॉक होते हैं तो जब आप उसे घर में अटेम्प्ट करते हो ना, उसी तरीके से आप एग्ज़ाम हॉल में भी अपना वहाँ पर एग्ज़ाम को अटेम्प्ट करोगे। तो ये जो प्रैक्टिस होती है ये आपको घर से बनानी चाहिए, आपकी हैबिट होनी चाहिए कि मतलब कौन से क्वेश्चंस किस टाइप के मुझे पहले करने हैं और क्या कौन से ऐसे क्वेश्चंस हैं जो मुझे बाद में करने हैं। तो ये जो स्ट्रैटेजी होती है ये बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए आपके माइंड में, सो that आप जब वहाँ पर एग्ज़ाम दो तो ये नहीं कि आपने स्टार्टिंग में ही पज़ल खोली और उस पज़ल को करने में ही आप अपना इतना टाइम वेस्ट किए जा रहे हो किए जा रहे हो और जो बाकी के जो मिसलिनियस क्वेश्चंस हैं जो ईजी सॉल्व हो सकते हैं वो आप नहीं कर पा रहे। तो ऐसी कुछ बातें हैं जो मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगी। तो तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ रीजनिंग सेक्शन। तो रीजनिंग सेक्शन में आपको क्या अटैम्प्ट करना होता है। मोस्टली मैंने देखा है जो स्टूडेंट्स होते हैं वो सबसे पहले पजल्स करते हैं। तो मैं आपसे ये कहूँगी आप पजल्स करो, लेकिन आप थोड़ा बाद में करो उसे। सबसे पहले जो सबसे अच्छे वाले क्वेश्चंस होते हैं जैसे मिसलिनियस होते हैं। मिसलिनियस में क्या क्या होता है, मिसलिनियस में आपकी क्रिटिकल रीजनिंग के आ जाते हैं, ठीक है। बहुत सारे क्रिटिकल रीजनिंग को एनालिटिकल रीजनिंग से नाम से भी जानते हैं। तो ये वाले रीजनिंग के हो गए। और ट्रस्ट मी ये कुछ कुछ क्वेश्चंस जो होते हैं ये टू टू मार्क्स के होते हैं। अगर आपको ये अच्छे से आते हैं ना तो मतलब मुझे तो ऐसा लगता है ये वाले जो मार्क्स होते हैं ना फ्री के होते हैं, क्योंकि इसमें थोड़ा बहुत कॉम्प्रिहेंशन भी चाहिए होता है, अंडरस्टैंडिंग भी हमारी अच्छी होनी चाहिए कि मतलब जो स्टेटमेंट है उसमें वो पूछ क्या रहा है, मतलब रीज़न पूछ रहा है या फिर बता रहा है कोर्स ऑफ एक्शन बताओ एक स्टेटमेंट देकर, तो वो आपको सब प्रैक्टिस करने से ही आएगा। और मॉक में जब आप प्रैक्टिस करोगे ना, अगर किसी को आते भी नहीं और अगर उसे लग रहा है उसे कहीं से प्रैक्टिस के लिए कुछ मिल नहीं रहा, तो आप मॉक दो। मॉक में मतलब डेली, मतलब मैंने ये वाला जो मॉक दी दिया अभी, तो इसमें चार क्वेश्चंस थे क्रिटिकल रीजनिंग के, तो वो चारों ही बहुत अच्छे थे। और अभी लेट्स सी, मैं मैंने अभी इस मॉक का एनालिसिस भी नहीं किया, मैंने तुरंत इसके बाद ये वीडियो बनाया है। तो ये मेंस का मॉक है जो मैंने लास्ट टाइम जो वीडियो शेयर किया था ना, उसमें मैंने ये बता दिया था। इसमें मेरा स्कोर है 44, जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। तो मैंने इसमें करंट अफेयर्स और कंप्यूटर नहीं अटेम्प्ट किया था। अभी सबसे पहले मैं इन दोनों सेक्शन की बात कर लेती हूँ, जनरल अवेयरनेस और कंप्यूटर जो है, तो वहाँ पर जब क्वेश्चंस आएंगे तो ये तो बताने लायक चीज़ है नहीं, जो आपको आता होगा आप वही तो करोगे। तो आई थिंक जनरल अवेयरनेस और कंप्यूटर के बारे में मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, आपको क्या पहले करना है और क्या बाद में करना है। जो आपको आता है आप उसे करना, और जो जिसमें आपको आपको लगे कि आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो तभी उसे टिक करना, अदरवाइज़ वरना आपका पूरा नेगेटिव चला जाएगा, आपके मार्क्स डिडक्ट हो जाएंगे। तो इसीलिए कभी भी डाउटफुल जो क्वेश्चंस होते हैं उनको आप अटैम्प्ट बिल्कुल ना करें, जिसमें आपको लगता है हंड्रेड परसेंट आपको पता है, आपको अच्छे से याद है, तभी टिक करना उसे। सबसे पहले देखो नंबर वन पर ये एक पज़ल है जो मैंने सबसे लास्ट में अटैम्प्ट की थी और ये मेरी रॉन्ग है, ठीक है, इसका एक ही रॉन्ग है। उसके बाद आप देख सकते हो ये क्रिटिकल रीजनिंग का था, ये मैंने अटैम्प्ट किया था। तो मैंने किया था कि first and second both are effects of independent causes, लेकिन ये क्या है, एक मेरा इफ़ेक्ट वाला तो सही है, ये तो मैं समझ गई थी ये किसी चीज़ का इफ़ेक्ट हो रहा है, लेकिन एक कॉमन कॉज का है ये मैं नहीं समझ पाई, इस वजह से मेरा रॉन्ग हो गया। तो देखो आप, मैंने एक क्रिटिकल रीजनिंग का किया सबसे पहले, उसके बाद फिर मैंने ये ब्लड रिलेशन किया, ये सब मिसलिनियस के अंदर आ जाता है। उसके बाद ये रैंकिंग वाला था, उसके बाद मैंने टेन वाला नहीं किया, और उसके बाद फिर ये आप देख सकते हो कोडिंग डिकोडिंग आ गई है, तो ये भी मैंने स्किप की हुई है। उसके बाद अगेन ये क्रिटिकल रीजनिंग का है और इसमें फ़र्स्ट एंड थर्ड था, बट मैंने फ़र्स्ट एंड सेकंड मार्क किया है। ये मैं अभी देखूंगी कहाँ पर मैंने गलती की है। तो I think मैंने गलती ये है, आ, मैंने ये किया कि Switzerland is a European country, but यहाँ पर कहीं भी ये चीज़ प्रूफ नहीं हो रही है कि ये यूरोपियन कंट्री है। एक बार मैं देख लेती हूँ यहाँ पर। It only states that uh, Europe part physics research laboratory is near Geneva, Switzerland. हाँ, तो ये बोला कि ये जेनीवा के नियर अबाउट है, लेकिन ये नहीं बोला कि ये यूरोप कंट्री के अंदर ही आता, तो इस वजह से ये मेरा रॉन्ग हुआ है। तो मतलब ऐसे गलतियाँ कर कर के ही हम अच्छे से प्रैक्टिस कर लेते हैं। उसके बाद सीधे ट्वेंटी पे देखते हैं, तो ये सारे सिलॉक्स हैं, ये मैंने किए हुए। सिक्सटीन पे मैं बता देती हूँ, ये इनपुट आउटपुट मैंने स्किप किया हुआ है। सिलॉक्स हैं, उसके बाद अगेन ये पज़ल है, उसके बाद ये फिर से क्रिटिकल रीजनिंग का आ गया ट्वेंटी सेवन। तो आपको दिख रहा होगा फिर से ये एक पज़ल है जो स्किप कर दी, पज़ल पज़ल, ये टाइम नहीं बचा वरना मैं इसे कर लेती। और थर्टी नाइन पे और फोर्टी पे ये कुछ क्रिटि क्रिटिकल रीजनिंग और एक एक मिसलिनियस वाला, इसमें बताना था किस वर्ड से क्या मीनिंगफुल वर्ड बन रहा है। तो आप देख सकते हो मैंने किस तरीके से अटैम्प्ट किया हुआ है, जो मिसलिनियस है वो पहले किए हुए हैं। अब मैं आपको बताती हूँ क्वांट सेक्शन का। तो क्वांट तो मुझसे हुई नहीं इसकी, मुझे टफ लगी। 161 पे पहले मैंने इजी वाली की, देख सकते हो आप लोग, ये इजी डी आई है। उसके बाद ये मैंने मिसिंग करने का ट्राई किया लेकिन सारी मुझसे हुई नहीं। उसके बाद 171 पे अगेन एक दूसरी पज़ल थी, ये मुझसे रॉन्ग हो गई। अभी मैं देखूंगी मेरा कहाँ पर रॉन्ग हुआ है। 180 में क्वाड्रेटिक, यहाँ पर भी ये सारे मिसलिनियस के अंदर आते हैं, क्वांटिटी बेस्ड वाला। ये एक मेरा रॉन्ग हो गया, ये भी मुझे अभी चेकआउट करना है कहाँ पर क्या मिस्टेक है। अब ये बाकी सारा अरिथमेटिक है यहाँ पर। तो ये मॉक मैंने अच्छे से एकदम फुली कॉन्सेंट्रेट होकर नहीं दिया, लेकिन जो मैं दूसरा वाला दूंगी उसमें आपको दिख जाएगा मेरे मार्क्स में काफ़ी इंप्रूवमेंट दिखेगा आप लोगों को। अभी आ गया है इंग्लिश सेक्शन। तो इंग्लिश में तो सबसे पहले मैं इंग्लिश में क्या करती हूँ, एरर वाला मैं बाद में करती हूँ, सबसे पहले मैं करती हूँ फिलर्स वाले। तो आपको ये दिख रहा होगा ये क्लोज टेस्ट है, तो क्लोज टेस्ट फाइव थे, इसमें मेरा एक रॉन्ग हो गया है। ये ईजी था, नो एक्चुअली इसके काफ़ी सारे हैं।
इसके टेन थे क्लोज टेस्ट के। उसके बाद ये मैंने किया कनेक्टर्स, तो कनेक्टर्स में मेरा एक रॉन्ग है, तो कनेक्टर्स मुझे ठीक ठाक आते हैं अच्छे से, ये मैंने प्रैक्टिस किए हुए हैं। उसके बाद ये था एक, देख सकते हो आप लोग, पैराजम्बल, इसके I think ये दो पेयर मेरे रॉन्ग हो गए। उसके बाद ये मैंने पैसेज किया, पैसेज सबसे लास्ट में, सबसे पहले जो क्लोज टेस्ट है, बाकी सारे जो क्वेश्चंस है फिलर्स वाले, एरर स्पॉट करने वाले, वो सब मैंने किए। और इसमें जो सिनोनिम्स बताना होता है, क्लोजेस्ट बताना होता है, ये वाले मेरे रॉन्ग हो गए हैं। तो ये सब मैं अभी एनालिसिस करूँगी अच्छे से, उसमें मुझे पता लग जाएगा। तो ये थे तीन सेक्शन, किस तरीके से क्या पहले अटेम्प्ट करना है वो मैंने बता दिया। रीजनिंग में मैंने बताया सबसे पहले मिसलिनियस करो, पजल बाद में करो, और पजल्स में सबसे पहले ये देखो कि कौन सी आप कर सकते हो। एक बार मैं आपको फिर से रीजनिंग का सेक्शन दिखा देती हूँ। तो ये वाली जो पज़ल थी, ये आप लोगों को देख के पता चल रहा होगा कि सेवन पर्सनस हैं और वो एक टेन फ्लोर की बिल्डिंग में रहते हैं। तो मैंने देखा कि डेटा ठीक ठाक है और थोड़ी बहुत स्टार्टिंग के मैंने दो वर्ड्स पढ़े, काव्या जो ऑड नंबर फ्लोर पर रहती है, अरुण रस्तोगी के नीचे है, तो इससे ये पता लगा कि ये ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड से नहीं है, ये बन जाएगी। बट I don't know मैंने कहाँ पर सिली मिस्टेक की है, मेरी रॉन्ग हो गई। उसके बाद मैंने फिर ये वाली पज़ल देखी, ये वाली पज़ल आप देख सकते हो, इसमें थ्री डिफरेंट मंथ्स हैं और थ्री डिफरेंट डेट्स है। उसमें ये जो एल एम एन ओ जो भी पर्सनस हैं ये इन फ्लाइट से जाएंगे। तो ये भी मैंने देखा, इसकी स्टार्टिंग की कुछ लाइंस पढ़ी और फिर मुझे समझ आ गया था कि ये डुएबल है, तो ये मैंने कर दी थी। अगेन उसके बाद ये वाली जो पज़ल है मैं आपको दिखाती हूँ जो मैंने स्किप कर दी। स्किप क्या मतलब टाइम नहीं था। सेवन पर्सनस हैं ये लोग और इन इन डेट्स पर ये बॉर्न हैं। Age every person is calculated, 2022 से माइनस करके उनकी एज निकालनी है। सेम ऐसी क्वेश्चन वहाँ पे आ रखा था I B P S clerk pre वाले में भी ऐसी पजल आ रखी थी। ये थोड़ी सी ये वाली थोड़ी सी डिफिकल्ट होगी बट वो थोड़ी सी वो मॉडरेट थी। तो यहाँ पर लिखा हुआ है जो हैवीएस्ट पर्सन है वो सेकंड ओल्डेस्ट है, तो मतलब वेट और इनका जो भी एज है विद रिस्पेक्ट ऐसे करके इन लोगों को अरेंज करना है। तो आप देख रहे हो उसमें एक तरीके से दो वेरिएबल के उसमें हमें अरेंज, तो इसको मतलब पढ़ने से ही मुझे पता लग गया था इसमें मेरा टाइम लग सकता है, तो ये मैंने लास्ट में किया। स्टार्टिंग की जो दो पजल्स थी उसमें मैंने देखा ये हो सकती हैं, तो वो मैंने पहले चूज़ की। तो वही आपको करना है, सिलेक्शन अच्छे से करना है ताकि टाइमली जो भी आप कर रहे हो वो सॉल्व हो जाए। तो मेंस में यही होता है, मेंस में टाइम तो आपको मिल जाता है, लेकिन वही होता है आ, कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं वो कन्फ मतलब वो दिखने में तो लगता है कि वो हो जाएंगे, लेकिन वो बहुत ही कंफ्यूजिंग सा पैटर्न होता है, तो वो नहीं बन पाता। तो यही चीज़ आप लोग करना। और अगर इन केस जैसे अगर कोई ये वाली ये वाली पज़ल अगर किसी ने पहले कर ली, फॉर एग्जांपल मैंने ये पहली पज़ल उठा ली, अब मैंने तीन चार मिनट इसको ट्राई किया, ये नहीं बनी नहीं बनी तो मैं इसको क्या करूँगी, मैं इसको फ़िलहाल साइड रख दूँगी और कोई दूसरी पज़ल करूँगी, क्योंकि टाइम वेस्ट नहीं करना, क्योंकि चार मिनट बहुत होते हैं एक पज़ल को अगर आप दे रहे हो तो ठीक है? तो आ, हाँ और अब बात करते हैं टाइम कैसे डिवोट करना है। तो वन ट्वेंटी मिनट्स हैं आपको किस तरीके से करना है? तो मैं बोलूँगी thirty minutes for each section ऐसा नहीं मैं बोलूँगी क्योंकि फाइव है ठीक है? टोटल कितने सेक्शन है? पाँच है। तो रीजनिंग में आप थर्टी मिनट्स दो इंग्लिश में आप थर्टी दो क्वांट में आप थर्टी दो बाकी के जो थर्टी मिनट्स बचे फिफ्टीन आप दो कंप्यूटर के लिए और फिफ्टीन आप दो जीए के लिए। पंद्रह पंद्रह मिनट बहुत होते हैं। ये पंद्रह मिनट I know बहुत ज़्यादा बोल दिया मैंने, लेकिन फिर भी अगर आपका जो एक्स्ट्रा टाइम बच जाएगा ना, फिर आप देख लेना जो क्वेश्चन आपका छूटा होगा वहाँ उसमें एडजस्ट कर लेना। तो I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा जो मेंस का जो मॉक होता है, इवन जो एग्ज़ाम भी होता है वो किस तरीके से अटैम्प्ट किया जाता है। तो बस यही था इस वीडियो में, जो मुझे लगा ज़रूरी आप लोगों को बताना चाहिए वो मैंने आपको सब बता दिया है। और इनफैक्ट मैंने आपको बताया भी जो मैंने मॉक दे दिया है उसी के ज़रिए। और अगर और कोई डाउट्स हो तो पूछना कमेंट सेक्शन में, फिर मैं कोई दूसरा फिर वीडियो बनाऊंगी उसमें वो सारे डाउट्स आप लोगों के क्लियर कर दूंगी। चलो फिर मिलेंगे बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.